नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज हम देखने वाले हैं Gyan bindu gs academy यानी रोशन सर के द्वारा जो है आपका ऑनलाइन बेसिस पे प्रैक्टिस सेट करवाया जाता है। आज हम उसी का जो है प्रैक्टिस सेट देखने वाले हैं। आप ये देखेंगे तो आपका सेट नंबर बत्तीस है। इसके पहले का जो है हमने सेट नंबर इकतीस तक अपलोड कर दिया। ये सभी एग्जाम के लिए ज़रूरी है। ये आपका तेईस आठ दो हज़ार चौबीस की आपका पेपर हुआ है। क्वेश्चन का लेवल बहुत ही बेहतरीन है, आप इसको देखिएगा। और डेली बेसिस पे देखिए, जिसका भी प्रैक्टिस सेट छूट गया है वो पीछे जाकर के रिवीजन कर सकता है। प्रॉपर आपको जो है प्लेलिस्ट मिल जाएगा, वहाँ पर आपको जो है सारा वीडियो मिल जाएगा। और मैंने एक से लेकर के बीस तक जो है मास्टर वीडियो भी बना करके डाल दिया है। और देखिए, आप सभी लोग को बता दें कि टेलीग्राम आपका बैन होने वाला है और आप सब लोग जो है व्हाट्सअप जो है चैनल ज्वाइन कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आपको सारा अपडेट वहीं पर मिलेगा। चलिए, पहला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने भारतीय सुधार संघ की स्थापना किया था? भारतीय सुधार संघ की स्थापना की थी तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले। ऑप्शन नंबर जो है पहले का डी होगा, गोपाल कृष्ण गोखले। प्राकृतिक पर्यावरण का प्रकार जिसमें जीवों की एक विशेष प्रजाति निवास करती है उसे कहा जाता है क्या? उसको जो है हम आवास कहते हैं। क्या कहते हैं? आवास। ऑप्शन नंबर जो है डी सही आंसर होगा, आवास। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला कौन सा है? आंसर हो जाएगा मधेपुरा हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर जो है बी सही आंसर होगा, मधेपुरा। सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया है। सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया है तो इसका आंसर हो जाएगा तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व में। क्या होगा आंसर? तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व में किया है, बी सही आंसर होगा। तीन सिर वाली महेश मूर्ति की विशाल प्रतिमा किस स्थान पर अवस्थित है? कौन से स्थान पर अवस्थित है तीन सिर वाली? तो यह आपको देखने को मिलता है एलिफेंटा, जो कि आपको महाराष्ट्र में देखने को मिलता है। ऑप्शन नंबर आपका सी होगा। विश्व एड्स दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? देखिए, विश्व एड्स दिवस जो है हम एक दिसंबर को मनाते हैं। कब मनाते हैं? एक दिसंबर को। बिहार एसआई क्वेश्चन बैंक जो आपका न्यू किताब आया है उसके लिए भी आपका मास्टर वीडियो आएगा, एकदम निश्चिंत रहिएगा। आप आपका जो है चार सेट अपलोड हो गया है, कल आपका जो है पांचवा सेट या फिर आज हो सके तो पांचवा सेट अपलोड हो जाएगा। निम्नलिखित में से राज्यसभा के विषय में सही कथन कौन सा है, आपको सही बताना है। देखिए सेवन का देखेंगे तो आपका एक और तीन यानी ऑप्शन नंबर सी होगा। यह भंग नहीं की जा सकती है, सही है। और तीसरा है कि इसके एक बटा तीन सदस्य जो है प्रत्येक दो वर्ष बाद अवकाश ग्रहण करते हैं, तो ऑप्शन नंबर जो है सेवन का सी सही होगा। राष्ट्रीय राष्ट्रीय न्यायिक विज्ञान विश्वविद्यालय का पहला विदेशी परिसर किस शहर में स्थापित किया गया है? विदेशी जो आपका विदेशी परिसर है किस शहर में स्थापित किया गया है? तो ये स्थापित किया गया है जिंजा यानी युगांडा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है एट का ए सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, बोला कि वेंटुरीमीटर है ना, वेंटुरीमीटर निम्न में से किसके सिद्धांत पर कार्य करता है? किसके सिद्धांत पर कार्य करता है?
इसका आंसर हो जाएगा बर्नौली हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे नाइन का तो ए होगा बर्नौली। निम्न में से किस पदार्थ के ताप में वृद्धि होने पर प्रतिरोध कम होता है? वृद्धि होने पर प्रतिरोध कम होता है तो इसका आंसर हो जाएगा कार्बन हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर जो है टेन का ए होगा, कार्बन हो जाएगा। चलिए अगला हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह। बोला कि निम्नलिखित में से किस परिघटन के साथ big bang big bang theory संबंधित है? बिग बैंग थ्योरी जो है आपका संबंधित है किससे? तो ये आपका थ्योरी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो सी होगा, ब्रह्मांड की उत्पत्ति होगा, ब्रह्मांड की उत्पत्ति ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से किसने महमूद गजनवी के बाद सोमनाथ मंदिर पर यानी सोमनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण करवाया? पुनर्निर्माण कराया सोमनाथ मंदिर का। तो इसका आंसर क्या होगा? ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसका आंसर हो जाएगा भीमदेव। क्या होगा answer? Bhimdev, option number B. निम्न में से किस देश की राजधानी एसगाबाद है? इनमें से किस देश की राजधानी जो है आपका एस्का एसगाबाद है, है ना? तो इसका आंसर क्या होगा? तो ये आपको हो जाएगा तुर्कमेनिस्तान का है। आंसर आपका जो है सी होगा, तुर्कमेनिस्तान। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा वित्तीय आपातकाल की घोषणा की जा सकती है? देखिए वित्तीय आपातकाल की घोषणा जो है की जा सकती है, इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 360 होगा। अनुच्छेद 360 ऑप्शन नंबर डी सही होगा। लोनार झील भारत के किस राज्य में अवस्थित है? लोनार झील भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये आपको महाराष्ट्र में देखने को मिलता है। कहाँ पर? महाराष्ट्र में, ऑप्शन नंबर सी। ऊर्जा उत्पादन के दौरान ग्लूकोज का पायरुवेट में विघटन कहाँ संपन्न होता है? पायरुवेट का विघटन जो है कहाँ संपन्न होता है? तो ये आपका संपन्न होता है कोशिका द्रव्य में। कहाँ पर? कोशिका द्रव्य में, ऑप्शन नंबर जो है सोलह का सी होगा। अगला है कि केचुओं के जरिए मृदा की उर्वरता बढ़ाने की प्रक्रिया को कहते हैं क्या? देखिए इस प्रक्रिया को आप देखेंगे तो जो है वर्मी कंपोस्टिंग कहते हैं, ऑप्शन नंबर जो है सी होगा सत्रह का। आधुनिक ओलंपिक खेल प्रतियोगिता का प्रारंभ कब किया गया था? तो ये आपका किया गया है अठारह सौ छियानवे में किया गया है। कब किया गया है? अठारह सौ छियानवे में, ऑप्शन नंबर बी होगा। तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ आयोजित की गई थी? तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ जो है आयोजित किया गया था? तो ये आपका पाटलिपुत्र में किया गया था, ऑप्शन नंबर जो है उन्नीस का ए होगा, पाटलिपुत्र सही हो जाएगा। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई थी? देखिए इसका सही आंसर देखेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का, तो ये आपका धर्मपाल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा धर्मपाल। निम्नलिखित नेताओं में से किसे कांग्रेस का अध्यक्ष कभी नहीं चुना गया था? देखिए कांग्रेस का अध्यक्ष दोस्तों आपका कभी नहीं चुना गया था, तो बाल गंगाधर तिलक को कभी भी कांग्रेस का अध्यक्ष नहीं बनाया गया था। बाकी P Anand Charlu, Annie Besant, C Sankaran Nair, ये सबको जो है कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया था।
अगला कि रक्त में लाल रक्त कण यानी आरबीसीएस की संख्या किससे जो है ज्ञात की जाती है, किससे ये आपका ज्ञात होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, हीमोसाइटोमीटर होगा, हीमोसाइटोमीटर। बिहार एसआई का जो है व्हाट्सअप और टेलीग्राम पे ग्रुप बनाया गया है पर्सनल बिहार एसआई के नाम से। अगर आपको ज्वाइन होना है, सेट बनाना है तो आप वहाँ पर ज्वाइन हो सकते हैं। डेली आपका प्रैक्टिस सेट चलता है। व्हाट्सअप नंबर ये रहा eight seven five six five four six five double three. आप इस पर जो है बिहार एसआई लिख करके मैसेज कर दीजिए, आपको जानकारी जो है पूरा मिल जाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस पे। कौन सा समीकरण चार्ल्स नियम को कौन आ, कौन सा समीकरण है ना, कौन सा समीकरण चार्ल्स नियम को कौन सा समीकरण चार्ल्स नियम को प्रकट करता है? मतलब दो बार ये रिपीट हो गया है। सिंपल सा है कि कौन सा समीकरण जो है चार्ल्स नियम को प्रकट करता है, ठीक है। तो आप यहाँ से भी इसको इत, इतना छोड़ दीजिए और यहाँ से पढ़िए, कौन सा समीकरण जो है चार्ल्स नियम को प्रकट करता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जो है सही होगा। अठारहवीं सदी फ्रांसीसी क्रांति के दौरान किसने अपनी पेंटिंग के तहत अधिकारियों यानी अधिकारों की घोषणा पत्र को लोगों तक पहुंचाने के लिए अनेक प्रतीकों का प्रयोग किया, अनेक प्रतीकों का प्रयोग किया? तो ये आपको हो जाएगा ले बार ले बारबिये हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है ए सही आंसर होगा। यूरोप में तीस वर्षीय युद्ध की अवधि थी, यूरोप में तीस वर्षीय युद्ध की अवधि थी। तो ये आपका हो जाएगा 1618 से लेकर के 1648 ईस्वी, ऑप्शन नंबर जो है सी सही होगा। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के पद से हटाया जाना संबंधित प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? दोस्तों ये लिया गया है संयुक्त राज्य अमेरिका से। कहाँ से? संयुक्त राज्य अमेरिका से, ऑप्शन नंबर बी होगा। निम्नलिखित में से कौन भारत की मानसून प्रणाली को प्रभावित करता है या फिर करते हैं? प्रभावित करता है या फिर करते हैं? तो देखिए, उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र का स्थानांतरण, ग्रीष्मकाल में तिब्बत के पठार का गर्म गर्म होना, हिमालय के उत्तर में उष्ण उपोष्ण कटिबंधीय पछुआ जेट धाराओं का प्रवाह। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, यानी उपयुक्त सभी सही है। निम्नलिखित में से किस शैल क्रम में भारत का अधिकांश कोयला भंडार पाया जाता है? भारत का अधिकांश कोयला भंडार पाया जाता है, तो ये आपका गोंडवाना शैल क्रम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे अड़तीस अट्ठाईस का तो है आपका बी सही आंसर होगा, गोंडवाना शैल क्रम। बिहार का सबसे दक्षिणी जिला कौन सा है? बिहार का सबसे दक्षिणी जिला की बात करते हैं तो ये आपको हो जाएगा गया होगा। क्या होगा आंसर? गया, ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित युग्मों में से कौन आपका सही सुमेलित नहीं, यानी हमारा गलत क्या है? देखिए, मौलिक अधिकार उप समिति की बात करते हैं तो सरदार वल्लभ भाई पटेल यही दोस्तों गलत हो जाएगा। बाकी प्रारूप समिति की बात करते हैं डॉक्टर बी आर अंबेडकर, प्रक्रिया नियमन या फिर नियम समिति की बात करते हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, संघीय संविधान समिति जो है जवाहरलाल नेहरू, ये आपका सही दिया गया है।
यहाँ पर देखेंगे तो मौलिक अधिकार उपसमिति के जो अध्यक्ष हैं जे बी कृपलानी हैं, अच्छे से याद रखिएगा। अगला है कि न्यूक्लियस के बाहर डीएनए कहाँ मिलता है? न्यूक्लियस के बाहर जो है डीएनए कहाँ मिलता है? तो इसका आंसर हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है थर्टी वन का सी होगा, माइटोकॉन्ड्रिया। पुरुषों में महिलाओं जैसे लक्षण जैसे तीखी आवाज़, दुग्ध ग्रंथियों का विकास आदि का प्रकट होना क्या कहलाता है? इसको जो है हम गाइनोकोमास्टिया कहते हैं, ऑप्शन नंबर जो है बी सही होगा। निम्नलिखित में से किसने यह कहा था कि पृथ्वी गोलाकार है? पृथ्वी गोलाकार है। तो ये कथन देखेंगे दोस्तों तो आपका अरस्तु का कथन था। किसका था? अरस्तु, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अब यहाँ पर देखिए मिलान करके बताना है, देख लेते हैं इसको हम। देखिए इसका आंसर आपका जो है तीन चार दो एक होगा, मतलब सी सेवन एच सिक्सटीन की बात करते हैं तो ये आपको हो जाएगा पेंटेन होगा। सी फाइव एच ट्वेल्व की बात करते हैं तो ये आपको हो जाएगा heptane. C four H ten की बात करते हैं तो ये आपका ब्यूटेन होगा। C twelve H twenty six की बात करते हैं तो आपका डोडेकेन होगा। ठीक है, तो इसका ऑप्शन आपका देख लेते हैं क्या है इसका ऑप्शन। तो थर्टी फोर का आंसर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर जो है बी सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। गैसीय आयतनों का नियम किसने दिया? गैसीय आयतनों का नियम जो है किसने दिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा गै लुसेक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा गै लुसेक। संविधान के किस भाग को भारत का मैग्ना कार्टा की संज्ञा जो है दी जाती है? इसका आंसर आपका छत्तीस का हो जाएगा मौलिक अधिकार। क्या होगा आंसर? मौलिक अधिकार, ऑप्शन नंबर जो है छत्तीस का भी होगा। प्रोटेम स्पीकर सामान्यतः किससे नियुक्त किया जाता है? प्रोटेम स्पीकर सामान्यतः जो है किससे नियुक्त करते हैं? देखिए नवनिर्वाचित लोकसभा के वरिष्ठतम सदस्यों में से एक को। ऑप्शन नंबर जो है सैंतीस का देखेंगे तो सी जो है सही आंसर होगा। अगला कि समप्राय मैदान संबंधित है किससे? जो आपका समप्राय मैदान है किससे आपका संबंधित है? तो ये आपका नदी से संबंधित है, ऑप्शन नंबर सी होगा नदी से। निम्नलिखित में से कौन सी एक नदी पश्चिम की ओर बहने वाली नदी नहीं है? देखिए पश्चिम की ओर बहने वाली नदी नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा ताम्र ताम्रपाणी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो डी सही आंसर होगा। बाकी पेरियार है और भरत पूछा है और यहाँ पर पंबा भी देखने को मिलता है। सौरमंडल का सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है? देखिए सौरमंडल का सबसे ठंडा ग्रह देखेंगे तो ये आपका वरुण हो जाएगा। क्या होगा answer? Varun, option number C होगा। आगे है निम्नलिखित में से कौन सा आ, कौन सा के लिए भारत आने वाले यूरोपियों का सही क्रम है? देखिए यूरोपियों का सही क्रम पूछ रहा है तो पुर्तगाली, डच, अंग्रेज, फ्रांसीसी। पुर्तगाली, डच, अंग्रेज, फ्रांसीसी, ये क्रम अच्छे से याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किस मध्यकालीन शासक ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली प्रारंभ की थी?
तो इसका आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो डी होगा, अलाउद्दीन खिलजी। हिमालय पर्वत श्रृंखला की उत्तरी पर्वतमाला का नाम क्या है? देखिए उत्तरी पर्वतमाला का नाम देखेंगे तो क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा हिमाद्री हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है 43 का ए राइट होगा, हिमाद्री। बोला कि काकरापार भारत का एक परमाणु ऊर्जा केंद्र है, यह किस राज्य में स्थित है? तो यह आपको देखने को मिलता है गुजरात राज्य में। कहां पर? गुजरात में। ऑप्शन नंबर ए होगा। भारत का सबसे प्राचीन कृत्रिम बंदरगाह कौन सा है? भारत का सबसे प्राचीन कृत्रिम बंदरगाह देखेंगे तो यह आपका कौन सा हो जाएगा? तो ये आपका चेन्नई होगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर डी होगा चेन्नई। अगला कि रिलैक्सिन हार्मोन का स्राव होता है किसके द्वारा? तो ये आपका होता है कार्पस ल्यूटियस, ल्यूटियस द्वारा होता है। ऑप्शन नंबर ए होगा। निम्नलिखित में से किस बीमारी का संबंध निक्षय पोषण योजना से है? देखिए निक्षय पोषण योजना से है, ये आपका ट्यूबरक्लोसिस टीबी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी राइट होगा, ट्यूबरक्लोसिस टीबी। राष्ट्रपति की अध्यादेश जारी करने की शक्ति किस अनुच्छेद के तहत वर्णित है? तो ये तो आप सभी को पता है। अनुच्छेद आपका क्या होगा? तो अनुच्छेद दोस्तों आपका हो जाएगा 123 हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है सी सही आंसर हो जाएगा, अनुच्छेद 123। उपराष्ट्रपति के चुनाव में निम्नलिखित में से किसकी भागीदारी होती है? किसकी भागीदारी होती है? तो ये होता है संसद, राज्यसभा और लोकसभा के सभी सदस्य। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। वन ए एम यू बराबर डैश, तो 50 का आंसर देखेंगे तो ऑप्शन नंबर जो है ए सही आंसर हो जाएगा। सोडियम यानी एन ए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है तो यह होता है उपयुक्त दोनों हो जाएगा, इसमें से आप इसको देख सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन से जीव में रक्त नहीं होता है किंतु वे सांस लेते हैं? रक्त नहीं होता है किंतु वे सांस लेते हैं, तो ये आपका हाइड्रा हो जाएगा। हाइड्रा में दोस्तों आपका रक्त नहीं होता है, याद रखिएगा। कर्क रेखा किस राज्य से नहीं गुजरती है? कर्क रेखा किस राज्य से होकर नहीं गुजरता है? तो 8 राज्य से होकर गुजरता है, अगर आपको याद है तो पश्चिम से पूरब क्रम आप कमेंट करके बताइएगा। वैसे इसका आंसर जान लीजिए आप, इसका आंसर हो जाएगा उड़ीसा आपका नहीं है, बाकी ए सी डी यानी राजस्थान, छत्तीसगढ़, त्रिपुरा ये आपका सही दिया गया है। भारत, भारत के कौन से जीवमंडल नीचे विश्व के नीचे जो है आपका विश्व के जीवमंडल नीचियों में, नीचियों में शामिल नहीं है? तो चौवन का आंसर हो जाएगा मानस आपका नहीं है, बाकी मन्नार की खाड़ी, नीलगिरी और पन्ना ये सब आपका सही है। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों 55 का नंबर जो है आपका है 55 नंबर, राजवंश और राजधानी दिया गया है, मिलान करके बताना है। देखिए पल्लव की बात करते हैं तो आपको हो जाएगा कांची, और पांड्य का हो जाएगा आपका मदुरा, यादव का हो जाएगा आपका देवगिरी और काकतीय का हो जाएगा वारंगल। तो ऑप्शन नंबर बी दो तीन चार एक आपका जो है सही उत्तर होगा। अगला है कि पहले विश्व युद्ध के दौरान रूसी सिपाही के बारे में क्या सत्य यानी क्या सही है। देखिए, शाही रूसी सेना को रूसी जो कि स्टीम रोलर कहा जाता है, सही है। यह दुनिया के सबसे बड़ी सशस्त्र सेना थी। तो आंसर नंबर सी एक और दो राइट होगा। आयरन क्रॉस है ना, आयरन क्रॉस क्या था? आयरन क्रॉस क्या था? तो ये आपको हो जाएगा जर्मनी का वीरता पुरस्कार, जर्मनी का वीरता पुरस्कार हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है ए सही होगा। मुस्लिम संप्रदाय में पाए जाने वाला विवाह का अस्थायी रूप क्या है? अस्थायी रूप क्या है? तो ये आपका मुता हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। परमाणु ऊर्जा विभाग की इकाई Raja Ramanna centre for advance technology कहाँ स्थित है? एडवांस टेक्नोलॉजी दोस्तों कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका इंदौर हो जाएगा। क्या होगा answer? Indore, option number D right होगा। एनसीसी का आदर्श वाक्य निम्नलिखित में से कौन सा है? देखिए आदर्श वाक्य की बात करते हैं, इनमें से कौन सा है? तो एकता और अनुशासन है, एकता और अनुशासन, ऑप्शन नंबर जो है ए आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इकसठ, निम्नलिखित में से किसमें जो है आपका जेनेटिक इंजीनियरिंग शामिल है? क्या होगा इसका आंसर? देखिए इसका सही आंसर देखेंगे तो आपका जीन क्रांति हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है डी होगा, जीन क्रांति। निम्न में से कौन जो है एनालॉग सूचना को डिजिटल रूप से या फिर डिजिटल रूप में परिवर्तित करता है? इसका आंसर हो जाएगा डिजिटाइजर होगा। क्या होगा answer? Digitizer, option number C सही होगा। निम्नलिखित में से कौन सी मेमोरी कंप्यूटर में सहायक मेमोरी नहीं है? कंप्यूटर में सहायक मेमोरी नहीं है। तो देखिए प्रोम आपका दोस्तों नहीं है, बाकी मैग्नेटिक टेप है, सीडी रूम है और फ्लॉपी भी है। निम्नलिखित में से कौन भारत की एकमात्र प्रसिद्ध महिला सहनाई वादक हैं? महिला सहनाई वादक हैं, तो इनका नाम याद रखिएगा बागेश्वरी कंवर, ऑप्शन नंबर जो है सी होगा। बोला कि आदि योगी शिव मूर्ति का निर्माण कहाँ करवाया गया था? कहाँ करवाया गया है? तो ये करा, करवाया गया है कोयम्बटूर में। कहाँ पर? कोयम्बटूर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। अगला है कि ठोडा है ना, थोडा नामक मार्शल कला भारत के किस राज्य में सर्वाधिक प्रसिद्ध है? सर्वाधिक प्रसिद्ध है। तो इसका आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश में। कहाँ पर? Himachal Pradesh, option number D होगा। राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका आंसर हो जाएगा चेन्नई में है, ऑप्शन नंबर सी होगा चेन्नई। सतत विकास के लिए सीखने के स्थान के मूल डिजाइन का वर्णन करता है, डिजाइन का वर्णन करता है। तो ये आपको हो जाएगा बायोस्फीयर रिजर्व हो जाएगा, ऑप्शन नंबर देखेंगे अड़सठ का, तो ए सही आंसर होगा, बायोस्फीयर रिजर्व हो जाएगा। भारत को कितने भूकंपीय जोखिम अंचलों में विभाजित किया गया है? अंचलों में विभाजित किया गया है।
तो इसका आंसर आपको हो जाएगा उनहत्तर का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, चार सही होगा। निम्नलिखित में से कौन मानवजनित जीवों का एक उदाहरण है? मानवजनित जीवों का एक उदाहरण है, तो ये आपको हो जाएगा फसली भूमि होगा। क्या होगा आंसर? फसली भूमि, ऑप्शन नंबर डी होगा। निम्न में से कौन क्रिप्स मिशन के साथ कांग्रेस के आधिकारिक वार्ताकार थे, है ना, आधिकारिक वार्ताकार थे? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी होगा, पंडित जवाहरलाल नेहरू एवं मौलाना अबुल कलाम आजाद। ऑप्शन नंबर देखेंगे इकहत्तर का तो सी जो है सही उत्तर होगा। महात्मा गांधी ने हिंद स्वराज में रेलवे की आलोचना की क्योंकि रेलवे क्योंकि रेलवे अगर आप बात करेंगे तो प्ले जीवाणु यानी महामारी का वाहक है। उसके बाद बार बार पड़ने वाले अकालों यानी दुर्भिक्षों का साधन है। तीसरा देखेंगे तो समाज में वर्ग भेद बढ़ाने के लिए उत्तरदायी है। तो ऑप्शन नंबर ए होगा, एक दो तीन आपका राइट है। अब यहाँ देखिए तिहत्तर नंबर जो है आपका सुमिलित करना है, क्षेत्र और नेतृत्व दिया गया है। चलिए इसको हम मिलान करके देखते हैं क्या होगा इसका आंसर। देखिए इसका आंसर जो है आपका ए हो जाएगा, यानी ग्वालियर व कालपी की बात करते हैं तो आपका तात्या टोपे होगा। इलाहाबाद व बनारस की बात करते हैं तो आपका हो जाएगा लियाकत अली। फैजाबाद की बात करते हैं तो मौलवी अहमदुल्ला होगा। जगदीशपुर की बात करते हैं तो कुंवर सिंह। ऑप्शन नंबर ए होगा, चार दो तीन एक आपका सही है। खैरवार आदिवासी आंदोलन कब हुआ? खैरवार आदिवासी आंदोलन कब हुआ? तो ये आपका हुआ था अठारह सौ चौहत्तर में हुआ था, अठारह सौ चौहत्तर में, ऑप्शन नंबर ए होगा। किस संत ने ईश्वर को अपने पास अनुभव करने के लिए नृत्य एवं गीतों यानी कीर्तनों के माध्यम, कीर्तनों को माध्यम बनाया? इसका आंसर हो जाएगा Chaitanya Mahaprabhu. Chaitanya Mahaprabhu option number D होगा। किस मुगल बादशाह को जिंदा पीर कहा जाता है? जिंदा पीर जो है कहते थे। इसका आंसर हो जाएगा औरंगजेब, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई है? तो ये आपका अनुसूची हो जाएगा ग्यारहवें अनुसूची को जो है तिहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा जो है जोड़ा गया है। ऑप्शन नंबर जो है आपका सी सही आंसर हो जाएगा। क्षेत्रीय परिषदें, क्षेत्रीय परिषदें तो देखिए परामर्शदात्री इकाइयाँ हैं, परामर्शदात्री इकाइयाँ हैं, ऑप्शन नंबर बी होगा। विधान परिषद के कितने सदस्य प्रत्येक दूसरे वर्ष अवकाश ग्रहण करते हैं? अवकाश ग्रहण करते हैं तो इसका आंसर हो जाएगा एक बटा तीन सदस्य हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है बी सही होगा। संवैधानिक दृष्टि से देखा जाए तो उप प्रधानमंत्री निम्न में से किसके समक्ष होता है? उप प्रधानमंत्री जो है किसके समक्ष होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा कैबिनेट मंत्री होगा, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो डी होगा, कैबिनेट मंत्री, डी राइट होगा। उत्तरी गोलार्ध में जलमंडल का विस्तार का प्रतिशत कितना है? जलमंडल का विस्तार का प्रतिशत पूछ रहा है।
इसका आंसर हो जाएगा 60.7 परसेंट, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो सी सही होगा। दैनिक ज्वार भाटा के मध्य समयांतर होता है, है ना, समयांतर होता है कितने घंटे मिनट का? तो देखिए इसका आंसर देखेंगे तो आपका 24 घंटा बावन मिनट का होता है। ऑप्शन नंबर जो है बयासी का डी होगा, 24 घंटे बावन मिनट हो जाएगा। अगला है कि ग्वादर पतन किस देश में है? ग्वादर पतन जो है किस देश में है? तो ये आपको देखने को मिलता है पाकिस्तान में, ऑप्शन नंबर बी। चंबल नहर सिंचाई परियोजना संबंधित है किससे? तो ये आपका संबंध रखता है यमुना बेसिन से। क्या होगा आंसर? यमुना बेसिन से, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। भारत से विदेशों में बहु आयात में निर्यात की जाने वाली आम की कौन सी प्रजाति है? आम की कौन सी प्रजाति है? तो ये आपको हो जाएगा अल्फांसो होगा। क्या होगा answer? Alphonso, option number A होगा। भारत के स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना जोड़ती है, भारत की स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना जोड़ती है। देखिए इसका आंसर देखेंगे तो दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता को जोड़ता है। ऑप्शन नंबर जो है 86 का ए सही आंसर होगा। अगला कि मदर टेरेसा को बाद, है ना, मदर टेरेसा के बाद किस भारतीय ने नोबेल शांति पुरस्कार प्राप्त किया? इसका आंसर हो जाएगा कैलाश सत्यार्थी, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो सी होगा। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक जो है राजेंद्र प्रसाद द्वारा लिखी गई है? इसका आंसर हो जाएगा इंडिया डिवाइडेड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर देखेंगे 88 का तो सी सही आंसर होगा। सशस्त्र सेना झंडा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये हम मनाते हैं सात दिसंबर को मनाते हैं। कब मनाते हैं? सात दिसंबर को, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। अगला कि वल्लम काली किस तरह का एक पारंपरिक खेल है? वल्लम काली किस तरह का पारंपरिक खेल है? तो ये आपको हो जाएगा नौकायन का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा नौकायन। निम्नलिखित में से किसे जो है कायद ए आजम, है ना, कायद ए आजम नाम दिया गया है, कायद ए आजम दोस्तों नाम दिया गया है, कायद ए आजम। तो देखिए इसका आंसर आप 91 का देखेंगे तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। मोहम्मद अली जिन्ना को जो है कायद आजम का नाम दिया गया है, ऑप्शन नंबर डी, उपाधि भी बोल सकते हैं। पहला गुटनिरपेक्ष शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो ये किया गया था बेलग्रेड में, ऑप्शन नंबर बी होगा बेलग्रेड। बंद अर्थव्यवस्था यानी क्लोज्ड, है ना, क्लोज्ड इकोनॉमिक्स से आप क्या समझते हैं? क्लोज्ड इकोनॉमिक्स से आप क्या समझते हैं? तो आयात निर्यात बंद, आयात निर्यात बंद, ऑप्शन नंबर बी होगा। शिक्षा के लिए ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की विषय वस्तु थीम या फिर आ, क्या थी, है ना, थीम पूछ रहा है क्या थी दोस्तों? तो इसका आंसर हो जाएगा अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा होगा, अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा, ऑप्शन नंबर जो है आपका सी सही आंसर होगा। सार्वजनिक वितरण को बनाए रखने और सुरक्षित भंडार के निर्माण के लिए जिन कीमतों पर सरकार खाद्यान्न खरीदती है वो आपका पूछ रहा है।
तो इसका आंसर होगा न्यूनतम समर्थन कीमतों के नाम से जानी जाती है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। निम्न में से किसे जो है व्यष्टि अर्थशास्त्र के जनक के रूप में जाना जाता है? इसका आंसर हो जाएगा अल्फ्रेड मार्शल होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा अल्फ्रेड मार्शल। मानव विकास सूचकांक का एक आयाम निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? देखिए बैंकिंग और अन्य वित्तीय व्यवस्थाओं तक पहुंच, ये आपका नहीं है, ऑप्शन नंबर सी होगा। अगला है कि प्लान्ड इकोनॉमिक फॉर इंडिया के लेखक लेखक कौन है? तो ये आपको हो जाएगा एम विश्वेश्वरैया हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर जो है डी सही होगा। भारत सरकार की एक पहल है ना, तो स्वयं का लक्ष्य क्या है? देखिए स्वयं का लक्ष्य देखेंगे तो नागरिकों को वहन करने योग्य बना बनाना एवं गुणवत्ता वाली शिक्षा निःशुल्क उपलब्ध कराना, यही आपका दोस्तों जो है स्वयं का लक्ष्य है। अंतिम प्रश्न है कि अधिनियम अधिनियम फेमा किस वर्ष जो है लागू किया गया था? तो यह आपका लागू हुआ था उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ था, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों हमारा वीडियो जो है यहीं पर समाप्त होता है। वीडियो कैसा लगा है कमेंट कीजिएगा। अब ये सीरीज जो है आपका कंटिन्यू चलेगा, इसको रोकना नहीं है, इसको बहुत जल्द खत्म करेंगे। साथ में आपका Bihar daroga जो आपका न्यू क्वेश्चन बैंक आया हुआ है उसको भी हम कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि उसको भी करवाना है, उसको भी ख़त्म करना है। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।